Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको Usha janome machine से विडिंग करना यानी पीको करना बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पीको करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ सेलेक्टर चेंज करना होता है। अभी हमने इसको नॉर्मल सिलाई पे रखा है, सीधी सिलाई पे रखा है। तो इसको हम घुमा के ई पे लाएंगे। तो इसको हम इस तरह से घुमाएंगे और ई पे रखेंगे। और उसके बाद हमें यहाँ पे फुट चेंज करना होता है। तो हमने यहाँ ये हमारा नॉर्मल फुट, नॉर्मल सिलाई वाला फुट लगा हुआ है पहले से, और हमें अभी चेंज कर जब भी हमें पीको करना रहता है तो उसके लिए हम फुट चेंज करते हैं। तो उसके लिए हम ये फुट लगाते हैं। इसमें हमारा कपड़ा राउंड होके पीको की सिलाई करता है। तो ये फुट भी चेंज करना बहुत ही इजी है, बहुत ही ईजिली ये चेंज हो जाता है। हम आपको अभी चेंज करके दिखा दे रहे हैं। तो इसके लिए हमें ये प्रेशर फुट को यहाँ से ऊपर उठाना है। उसके बाद पीछे यहाँ पे यहाँ से पुश करना है। इसको पुश कर देंगे, निकल गया आसानी से। इसको हम साइड में रख लेंगे। उसके बाद इसको हम यहाँ रखेंगे, इसके नीचे यहाँ पे इसके सीधे पे हम नीचे रख देंगे। उसके बाद ये प्रेशर को नीचे गिराएंगे, यहाँ से थोड़ा हम पुश कर देंगे तो ये बराबर अटैच हो जाएगा। देखिए, आप चेक करके देख सकते हैं। तो फुट चेंज करना इसमें बहुत ही आसान होता है। ये हमारा फुट चेंज हो गया। अब हम आपको पीको करके दिखाते हैं। धागा हमने पहले से इसमें डाल लिया है। आपको जिस साड़ी या दुपट्टे में जिसमें भी पीको करना है वो कपड़े का कपड़े के कलर का धागा आप लगा लें। हमने ऊपर से ये धागा लगाया है जो कि हमारे साड़ी से मैच करता हुआ है, और नीचे हमने Transperent dhaga लगाया है जो कि शायद ही इसमें दिख रहा हो। ये है Transperent dhaga जो कि ये धागा है। तो आप लोग के कपड़े में आप लोग के कपड़े का मैच का अगर धागा नहीं मिलता है तो आप ये Transperent dhaga यूज़ कर सकते हैं। ये पीको के लिए, स्पेशली पीको के लिए या फॉल के लिए, मतलब फॉल वेडिंग दोनों के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो पीको करने के लिए हमने ये साड़ी का किनारा लिया है। फुट को उठाएंगे यहाँ से और उसके बाद इसके नीचे रखेंगे साड़ी के कपड़े को, साड़ी या दुपट्टा जो भी हो। एक साइड से हम इसका स्टार्ट करेंगे। एक बात हम और बता दें यहाँ पे, ये हमारा जो है, ये हमारा साड़ी का भाग जो ऊपर दिख रहा है आपको, ये उल्टा साइड है, और जो नीचे रहेगा वो हमारा सीधी साइड रहेगा। यानी हमारे साड़ी का या दुपट्टे का जो भी कपड़ा रहेगा वो हमारा कपड़ा हमारा पूरा ये लेफ्ट साइड में आएगा, राइट साइड में नहीं रहेगा। राइट साइड से हम सिर्फ stiching के लिए यूज़ करेंगे, यानी पीको के लिए यूज़ करेंगे। बाकी कपड़ा हमारा लेफ्ट साइड में रहेगा, यानी बाहर रहेगा।
तो इसको हम यहाँ पे यहाँ से थोड़ा सा हम ऐसा गोलाई करके मोड़ देंगे। ओके, और इसको हम थोड़ा हम इधर हम यहाँ ऊपर से ही थोड़ा इसको रखेंगे प्रेशर फुट के नीचे, यहाँ से ही। अब हम इसमें stiching स्टार्ट कर देंगे। इसको हम ऑन कर लेंगे। I hope आप लोग को दिख रहा होगा, अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे। कपड़े में अगर इस तरह से धागे निकले हो तो उसको हम कैंची से काट देंगे। अभी हम इस तरह से पकड़ेंगे और आगे का हाथ हमारा इस पे रहेगा। तो आप देख सकते हैं हो गया हमारा पीको। अभी लास्ट में हमें खींचना नहीं है तो अच्छे से हमारा लॉक हो जाएगा यहाँ पे। अभी हम आपको दिखा दे रहे हैं किस तरह से पीको हुआ है। तो ये रहा हमारा पीको। I hope आपको अच्छे से दिख रहा हो। मैचिंग का धागा रहता है तो अच्छे से दिखता नहीं, समझ नहीं आता, पर मैं आप कोशिश कर रही हूँ आप लोग को पास से दिखाने की, जिससे कि आप लोग को अच्छे से दिखे, समझ में आए। अभी हम साड़ी के इस साइड में आपको पीको करके दिखा दे रहे हैं। इस साइड इस साइड में शायद आपको अच्छे से दिखे, क्योंकि इसका कलर उसमें वो साइड में धागा एकदम सेम कलर का था और इस साइड में थोड़ा अलग है, तो शायद से आपको दिखे अच्छे से। तो चलिए सब सबसे पहले यहाँ पे हम साड़ी के कपड़े को यहाँ नीचे रखेंगे, ऊपर के साइड इस तरह से रखेंगे।
ऐसे लिया और इसको ऐसा घुमाया, इस तरह ऐसे रखेंगे। अभी हम स्टार्ट कर देंगे सिलना। जिस तरह से हमने उसमें बताया था उस तरह से इसमें सिलाई करना है। ये जो हमारा राउंड शेप बना है इसको कपड़े को उसके अंदर ही रखना है, जिससे कि हमारा ये राउंड शेप बना के और कपड़े को अंदर लेता रहे राउंड राउंड में और हमारा stiching होता रहे, पीको होता रहे। आप देख सकते हैं कपड़े को हमें, जैसा कि हमने पहले ही दिखाया, आपको बताया कि कपड़ों को यहाँ से हमें इसको पकड़ के रखना है बस हल्के हाथ से, और ये दूसरे वाले हाथ से इसको हमें थोड़ा सा खींचना रहता है, बहुत ही हल्का सा। एक बार हम आपको दिखा दे रहे हैं लाइट ऑफ करके। ये सीधी साइड है हमारा और ये उल्टा साइड है। जैसा कि हमने बताया ही है कि उल्टा साइड ही रख के हम सिलाई करते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम इस साइड भी पूरा सिलाई कर देते हैं, यानी पीको की सिलाई कर देते हैं। बस हमें ये ध्यान देना रहेगा कि ये हमारा जो राउंड हो रहा है ये राउंड होता रहे, इसका ध्यान ख़ास तौर से इसका ध्यान रखना है, क्योंकि ये तो एकदम राउंड होके सिलाई नहीं होगा और ये जो कपड़े हमारे साइड से निकलते हैं तो ये कपड़े हमारे निकलने लगेंगे। तो इसके लिए हमें ये राउंड ही करना पड़ेगा और वो भी बहुत ही आसान है। हम कपड़े को बस ऐसे पकड़ेंगे थोड़ी दूर पे, वो ऑटोमेटिक उसमें कपड़े को खींच लेगा। तो हम एक बार आपको फिर से दिखा दे रहे हैं यहाँ पे हमारी पीको किस तरह से हुई है। वन मिनट, तो ये आप लोग देख सकते हैं। उल्टा साइड एक बार हम दिखा दे रहे हैं आपको, उसके बाद फिर सीधा साइड दिखा देंगे किस तरह से पीको हुआ है इसमें, पूरा दिखा दे रहे हैं हम आपको। ये रहा हमारा उल्टा साइड और ये रहा सीधा साइड। सीधे साइड भी आप देख सकते हैं।
कोशिश करें आप लोग को अच्छे से दिखाई दे और अच्छे से समझ में आए। ओके, ये रहा लास्ट हमारा। हमने कोशिश की आपको अच्छे से दिखाने का। तो ये रहा हमारे Usha janome machine से पीको कैसे किया जाता है। जिन लोगों को नहीं पता है हमारे वीडियो को देखें और सीखें। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और और आपको सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि हम कोई से वीडियो डालें तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो हमारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।